Hello friends, स्वागत है आपका इस चैनल पर जिसका नाम है इंग्लिश एडवांटेज। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में सेंटेंस करेक्शंस के बारे में बताऊंगा। आ, ये जो वीडियो मैंने बनाया है ये आगामी bank PO exam के लिए और IBPS bank clerk के लिए बहुत ही यूजफुल साबित होगा आपके लिए। इसमें मैंने सेंटेंस करेक्शंस के कुछ सेंटेंस लिए हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और सभी exams में आते रहते हैं। तो इस पूरे वीडियो को ध्यान से देखिए। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक बात बोलना चाहूँगा कि हमारे पास काफ़ी ईमेल्स आ रहे हैं स्टूडेंट्स के और वो बोल रहे हैं कि इस वीडियो ट्यूटोरियल से काफ़ी फ़ायदा हो रहा है, कुछ लोगों के फाइनल फाइनल सिलेक्शंस भी हो गए हैं। तो ये हमारे लिए एक बहुत खुशी की बात है, एक बहुत सेटिस्फेक्शन की बात है। तो यदि आप फर्स्ट टाइम विजिटर हैं इस चैनल पर तो ज़रूर इस हमारे साथ जुड़िए और ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। बस यही मैं आपसे बोलना चाहूँगा। इसके बाद शुरू करते हैं। चलिए देखते हैं फर्स्ट सेंटेंस। देखते हैं फर्स्ट सेंटेंस। देखिए, ये बहुत bank PO exam में आ चुका है और बहुत कॉमन है। Supposing if you do not get a berth in the crowded train you can go by a bus. अब देखिए इसमें गलती क्या है। इसमें गलती है सपोजिंग और इफ। ये जो सपोजिंग दिया हुआ है इसमें और इफ दिया हुआ है, ये दोनों ही कंडीशनल सेंटेंसेस हैं। Both of these are conditional sentences and both of them can not come together. तो इन दोनों ही सेंटेंसेस को, दोनों ही सॉरी वर्ड्स को हम एक साथ यूज नहीं कर सकते। इसमें से या तो हमें सपोजिंग हटाना पड़ेगा या फिर हमें इफ हटाना पड़ेगा। यदि हम इसमें से सपोजिंग हटा देते हैं तो ये सेंटेंस हो जाएगा if you do not get a berth in the crowded train you can go by a bus. तो इस तरह से ये सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। सपोजिंग और इफ दोनों ही चूंकि कंडीशनल वर्ड्स हैं, दोनों को हम एक साथ यूज नहीं कर सकते। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको आप अच्छी तरह से देखिए। ये कई exams में, bank PO exam में पर्टिकुलरली कई बार आ चुका है। चलिए आप नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। Everybody is willing to travel to Kashmir except he and his friend. देखिए इसमें क्या एरर है, आप पहले देखिए इसमें, वैसे देखने में ये सही लग रहा है सेंटेंस, लेकिन सेंटेंस सही नहीं है। इसमें देखिए तीन वर्ड मैं आपको बता रहा हूं। एक तो वर्ड है एक्सेप्ट, एक है लेट और एक है बट। इसमें मैं आपको एक रूल, एक ट्रिक बता रहा हूं, L E and B. Let, L से लेट, ई से एक्सेप्ट एंड बी से बट। इन तीनों ही के बाद जो प्रोनाउन आएगा, ये जो प्रोनाउन है इसका ऑब्जेक्टिव केस आता है। ऑब्जेक्टिव केस में हम इसको लिखते हैं। जैसे ही का ऑब्जेक्टिव केस क्या होगा, हिम होगा। आई का ऑब्जेक्टिव केस हो, क्या होगा, मी होगा। दे का ऑब्जेक्टिव केस क्या होगा, देम होगा। तो उस तरह से इन तीनों वर्ड्स के बाद लेट, एक्सेप्ट और बट, लेट, एक्सेप्ट और बट, ये लैब रूल के नाम से इसको आप याद रखिए, lab rule, L E B. इन तीनों ही के बाद हम जो प्रोनाउन होगा उसका हम ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग करेंगे। तो सेंटेंस सही होगा, everybody is willing to travel to Kashmir except him and his friend. तो यहां पर आएगा हिम, ये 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 जो पार्ट है ये रॉन्ग है, हिम होगा इसमें। तो इस तरह से ये सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं।
I asked two persons about the way to the town hall but none of them knew it. अब इसमें क्या गलती हो सकती है? देखिए ईदर और आपने सुना होगा, नीदर नॉर आपने सुना होगा, नन सुना होगा और एनी सुना होगा। देखिए ईदर और आता है, ईदर और और नीदर नॉर, ये दोनों आते हैं दो के लिए, दो पर्सन्स के लिए, ठीक है। अब पॉजिटिव सेंटेंसेस में आता है एनी और नेगेटिव सेंटेंसेस में आता है नन, तो इस तरह से आता है। ईदर आता है दो के लिए पॉजिटिव सेंटेंस में, नीदर आता है दो के लिए नेगेटिव सेंटेंस में, एनी आता है दो से ज्यादा के लिए पॉजिटिव सेंटेंस में और नन आता है दो से ज्यादा के लिए नेगेटिव सेंटेंस में। तो यहाँ पर ये नेगेटिव सेंटेंस है और कित-, कितने से कितने व्यक्ति की बात हो रही है, दो व्यक्ति की बात हो रही है, तो इसलिए ये नन वर्ड नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा नीदर या नाइदर। तो I asked two person about the way to the town hall but neither of them knew it, but neither of them knew it, इस तरह से ये सेंटेंस सही हो जाएगा। तो ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है नन, ये यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि नन आता है दो से ज्यादा के लिए, तो ये इसमें रॉन्ग है। इसमें इसके स्थान पर क्या आएगा, नीदर। तो इस तरह से ये सेंटेंस सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं next sentence. It is a truth that costly mobile are considered as a status symbol nowadays. देखिए सेंटेंस सही लग रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट एरर है ये, और कई bank exams में, PO exam में, ये SBI PO exam में आ चुका है। इसमें आप देखिए कंसीडर्ड और एज, ये दोनों साथ में नहीं आते, ये दोनों, ये रिडंडेंट हो जाएगा, ये नीडलेस हो जाएगा, यहाँ पर ये वर्ड एक्स्ट्रा हो जाएगा या सुपरफ्लुअस हो जाएगा। तो कंसीडर्ड के बाद हम एज का प्रयोग नहीं करते। सही सेंटेंस होगा it is a truth that costly mobile are considered a status symbol nowadays. तो इस तरह से ये वाला जो पार्ट है इसमें ये रॉन्ग है, ये एक्स्ट्रा है, ये नीडलेस है, ये नहीं आएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से आप देखिए, कंसीडर्ड के बाद हम एज का प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक है। तो आप नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। Ram as well as his friends have gone to Shimla for vacation. ये सेंटेंस देखने में सही लग रहा है लेकिन ग्रामेटिकली ये सेंटेंस रॉन्ग है। इसमें देखिए कुछ वर्ड्स होते हैं, जैसे ये कनेक्टर दिया हुआ है इसमें एज वेल एज, इस तरह से कुछ, अ, कनेक्टर और होते हैं इन एडिशन टू या इंक्लूडिंग या अलोंग विथ। ये जो कनेक्टर्स हैं इनके बाद जब कोई, अ, अ, ऑब्जेक्ट जुड़ता है, जैसे एक ऑब्जेक्ट ये है और एक ऑब्जेक्ट ये है, तो जो, अ, तो जो हेल्पिंग वर्ब आती है वो फर्स्ट वाले, अ, सब्जेक्ट के हिसाब से आती है, फर्स्ट वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आएगी। तो राम सिंगुलर सब्जेक्ट है इसमें और ये his friend as well as से जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पर हैव ना आते हुए यहाँ पर आएगा हैज, तो ये हैज यहाँ पर गलत है। Ram as well as his friends, Ram including his friends, Ram along with his friends, Ram in addition to, तो इनके साथ जो हेल्पिंग वर्ब आएगी वो फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आएगी। बहुत इंपॉर्टेंट ग्रामेटिकल रूल है ये, ठीक है। तो यहाँ पर हैव के स्थान पर आएगा हैज।
तो चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। अब देखिए ये भी एक इंपॉर्टेंट रूल है। मैंने लास्ट आपको, लास्ट अपनी स्लाइड्स में वो बताया था आपको, एल ई बी रूल बताया था, एक लैब रूल बताया था, जिसमें एल का मतलब है लेट, ई का मतलब है एक्सेप्ट और बी का मतलब है बट। इन तीनों ही के बाद प्रोनाउन का ऑब्जेक्टिव केस आता है। तो यहाँ पर आपको मैं एक एमपीटी रूल बता रहा हूँ। This is MPT rule, very very important MPT rule, जिसमें एम का मतलब है मैनर, पी का मतलब है प्लेस और टी का मतलब है टाइम। तो manner, place and time, manner, place and time. Manner का मतलब है तरीका, प्लेस का मतलब है स्थान, टाइम का मतलब है, अ, समय। तो इस तरह से ये एमपीटी रूल है। देखिए एमपीटी रूल क्या कहता है? एमपीटी रूल कहता है कि किसी भी सेंटेंस में यदि तीन एडवर्ब आ रहे हैं जिसमें से एक मैनर को इंडिकेट करता है, एक प्लेस को इंडिकेट करता है और एक टाइम को इंडिकेट करता है, तो ये इस सीक्वेंस में आएँगे। पहले मैनर का वाला, आ, मैनर वाला एडवर्ब आएगा, फिर प्लेस वाला एडवर्ब आएगा, फिर टी यानी टाइम वाला एडवर्ब आएगा। इस तरह से नहीं आएगा कि पी टी एम या टी पी एम, इस तरह से नहीं आएगा, इस तरह से वो गलत हो जाएगा। तो ये रूल फॉलो करेंगे हम एमपीटी। अब देखिए she sang a song in the party, एक हो गया इन द पार्टी, ये एडवर्ब हो गया, ब्यूटीफुली एक एडवर्ब हो गया, मैनर ऑफ एडवर्ब हो गया, और एक यस्टरडे ये टाइम का एडवर्ब हो गया। तो इसमें मैनर सबसे पहले आएगा। मैनर क्या है? ये मैनर है, ब्यूटीफुली, ये है मैनर, मैनर है ये। ये यस्टरडे क्या बता रहा है? टाइम बता रहा है, और ये क्या बता रहा है? इन द पार्टी प्लेस बता रहा है ये। तो सबसे पहले क्या आएगा? ब्यूटीफुली सबसे पहले आएगा according to the MPT rule. तो she sang a song beautifully, ये आ गया एम, ठीक है, इन द पार्टी प्लेस, और ये हो गया आपका time. She sang a song beautifully in the party yesterday. तो इस तरह से एमपीटी रूल को हम फॉलो करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है ये। और SBI clerk exam में ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है, इसी से मिलते जुलते क्वेश्चंस कई बार आ चुके हैं। तो इस वीडियो में मैंने सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो सबसे ज़्यादा रेकरिंग क्वेश्चंस हैं, जो सब बार बार आते रहते हैं, वो उनको मैंने फोकस किया है और उनके मैं कॉन्सेप्ट के बेस पे आपको सारा बता रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए वो हम लास्ट स्लाइड में हमने पढ़ा था एज वेल एज, लेकिन यहां पर क्या है, either Ram और his friends have committed this silly mistake. देखिए इसमें ईदर और और का प्रयोग किया गया है। तो ईदर और और के बाद जब जो हेल्पिंग वर्ब आती है तो वो नियरेस्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है। नियरेस्ट सब्जेक्ट, नियरेस्ट सब्जेक्ट क्या है, इस हैव का नियरेस्ट सब्जेक्ट क्या है, फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स है प्लूरल, तो हैव यहाँ पर सही है, ये सेंटेंस हैव सही है, इसमें नो एरर है। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। We all are looking forward to meeting our parents. देखिए ये सेंटेंस देखने में बिल्कुल सही लग रहा है, ग्रामेटिकल कोई एरर नहीं लग रही इसमें, लेकिन ग्रामेटिकल के हिसाब से जो जितने भी प्रपोजिशनल फ्रेजेस होते हैं, जैसे लुकिंग फॉरवर्ड टू, यहाँ पर एक प्रपोजिशनल फ्रेजेस है, उसी तरीके से विद ए व्यू टू होता है, इन स्पाइट ऑफ होता है, डिस्पाइट होता है, इन प्लेस ऑफ होता है, इंस्टेड ऑफ होता है। इन सभी के बाद ये प्रपोजिशनल फ्रेजेज हैं, इन सभी के बाद ये जो वर्ब आएगी ये I N G फॉर्म में आएगी, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं बी फोर, बी फोर में आएगी ये I N G फॉर्म में, क्योंकि प्रपोजिशंस के बाद चाहे वो प्रपोजिशंस हो चाहे वो प्रपोजिशनल फ्रेजेस हो, उनके बाद वर्ब की हम आई एन जी फॉर्म लगाते हैं, जेरेंड फॉर्म लगाते हैं।
ठीक है, क्योंकि प्रपोजिशन किसको कंट्रोल करता है, नाउन को कंट्रोल करता है, और जेरेंड फॉर्म जो होता है वो नाउन फॉर्म होता है उसका। तो इसलिए प्रपोजिशनल फ्रेजेस लुकिंग फॉरवर्ड हो या विद ए व्यू टू हो, इन प्लेस ऑफ हो, डिस्पाइट हो, इंस्टेड ऑफ हो, इन स्पाइट ऑफ हो, इन सभी के बाद हम वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाते हैं। इसके अलावा जितने भी प्रपोजिशंस हैं, इन, इनटू, ऑन, अपॉन, इन, इन सभी के, फॉर, फॉर के बाद भी वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी, बिफोर के बाद भी वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी, ठीक है, आफ्टर के बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी। तो जितने भी प्रपोजिशंस हैं उन सभी के बाद भी हम वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटेंस है ये, लुकिंग फॉरवर्ड टू मीटिंग होगा, ये मीट ना होते हुए ये जो वर्ड्स होगा ये होगा मीटिंग। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटेंस है। तो मुझे लगता है कि आपको ये अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। सभी प्रपोजिशनल फ्रेजेस के बाद, सभी प्रपोजिशंस के बाद हम वर्ब की आईएनजी फॉर्म का हमेशा प्रयोग करते हैं अकॉर्डिंग टू द Grammar. चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। देखिए ये सेंटेंस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटेंस है और कई एग्जामों में आ चुका है। Had I knew that this exam was so difficult I would never have tried it. देखिए ये कंडीशनल सेंटेंस है, पास्ट अनफुलफिल्ड कंडीशन पर बेस्ड है ये। पास्ट अनफुलफिल्ड कंडीशन ऐसी कंडीशंस होती हैं जिसमें कंडीशंस चूँकि पूरी नहीं हो पाई इसलिए रिजल्ट नहीं आया, कंडीशन के पूरे ना होने की वजह से रिजल्ट नहीं आया है। तो ये सेंटेंस बोलता है had I knew this exam was so difficult, यदि मुझे पता होता कि ये एग्जाम इतना डिफिकल्ट है तो मैं इसके लिए कभी ट्राई नहीं करता, मैंने इसके लिए कभी ट्राई नहीं किया होता। तो इसमें एक चीज़ ध्यान रखिए कि हैड के साथ जो पेयर बनता है, ये जो हैड है इसके साथ पेयर बनता है वुड हैव का, ये वुड हैव का पेयर बनता है, इसमें, इसमें बीच में नेवर आ गया है वुड हैव का। तो जो ये चीज़ सही है, हैड के साथ हमेशा वुड हैव का पेयर बनता है। वुड हैव, वुड हैव दो बार नहीं आएगा और हैड हैड दो बार नहीं आएगा। तो हैड और वुड हैव का पेयर बना हुआ है इसमें, और कंडीशनल वाला जो पार्ट होता है उसमें हमेशा हैड आता है। रिजल्ट वाला जो पार्ट होता है ये है कंडीशनल वाला पार्ट, जिसमें हैड आता है वो है कंडीशनल वाला पार्ट, और जो रिजल्ट वाला पार्ट होता है उसमें आता है वुड हैव। ठीक है, हैड आई न्यू की जगह मैं इफ आई हैड न्यू भी बोल सकता हूं, लेकिन इसमें एक चीज ध्यान रखिए कि हैड और वुड हैव इन दोनों ही वर्ड्स के बाद वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म आती है। और ये वर्ब की कौन सी फॉर्म है? न्यू। न्यू है वर्ब की second form, know, knew and known. तो यहां पर आएगा नोन। नोन जो होती है वो होती है वी थ्री। ये हमने कौन सी लगाई है? हमने लगाई है वी टू। तो had I known that this exam was so difficult I would never have tried for it. यदि मुझे पता होता कि एग्जाम इतना डिफिकल्ट है तो मैं इसके लिए कभी ट्राई नहीं करता। तो यहाँ पर हम न्यू की जगह थर्ड फॉर्म लगाएंगे नोन, हैड आई नोन। और इसमें एक चीज और मैं बता देता हूं आपको, हैड आई नोन ये कंडीशनल पार्ट है और इसकी जगह आप लिख सकते हैं if I had known. Had I known और if I had known both are correct. इसकी जगह मैं इफ आई हैड नोन भी लिख सकता हूं, लेकिन ये न्यू गलत है, यहाँ पर थर्ड फॉर्म आएगा नोन। तो इस तरह से ये सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं।
There were 20 students in my class and either of them could stand up and answer my question. मेरी क्लास में 20 स्टूडेंट थे और 20 में से कोई भी स्टूडेंट खड़ा हो सकता था और मेरे क्वेश्चन का आंसर दे सकता था। ये इस क्वेश्चन का मतलब है। लेकिन इसमें आप देखिए, मैंने अभी लास्ट टाइम आपको बताया था, लास्ट स्लाइड में बताया था कि ईदर और नीदर इनका प्रयोग होता है केवल दो के लिए। यदि ज़्यादा के लिए प्रयोग करना है तो ईदर के स्थान पर आप क्या लगाएँगे, एनी, और नीदर के स्थान पर आप क्या लगाएँगे, नन। लेकिन यहाँ पर स्टूडेंट कितने हैं, यहाँ पर स्टूडेंट है 20, और हम यूज क्या कर रहे हैं, हम यूज कर रहे हैं ईदर। तो ईदर के स्थान पर पॉजिटिव सेंस में हम क्या वर्ड लगाते हैं, एनी वर्ड लगाते हैं, एनी। तो इसमें सेंटेंस ईदर के स्थान पर आएगा any. There were 20 students in my class and any of them could stand up and answer my question. तो this is how the question could be corrected, this sentence could be corrected. चलिए अब नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। He was so rich that he had, he was so rich that he had 30 man servants in his bungalow. उसके पास 30 मैन सर्वेंट्स थे। तो 30 इसमें देखिए क्या है, प्लूरल है, तो यहाँ पर हम सर्वेंट्स लगाते हैं। तो <clears throat> लेकिन आप एक चीज ध्यान रखिए कि मैन सर्वेंट का जो प्लूरल होता है वो होता है man servant, M E N, M E N, man servant होगा। मैन सर्वेंट का प्लूरल जो होता है वो होता है मैन सर्वेंट। तो ये इसमें गलत है, ये इसमें गलत है, एम ई एन होगा, यहाँ पर जो होगा वो एम ई एन होगा, मैन सर्वेंट। जिस तरह से सिस्टर इन लॉ, इसका प्लूरल क्या होगा, सिस्टर्स इन लॉ। जो चीफ वर्ड होता है कंपाउंड वर्ड में, जो मेन वर्ड होता है उसमें हम एस लगाते हैं, सिस्टर्स इन लॉ। उसी तरीके से लुकर ऑन एक वर्ड होता है, तो इसमें इसको हम प्लूरल में बोलेंगे लुकर्स ऑन, ना कि लुकर ऑन्स। उसी तरीके से हैंगर ऑन, जो लोग आसपास घूमते रहते हैं, चमचागिरी करते हैं, किसी बड़े आदमी की चापलूसी करते हैं, उसको हम बोलते हैं hangers on, hanger on singular और हैंगर्स ऑन। लेकिन स्टूडेंट क्या करते हैं, हैंगर ऑन्स, हैंगर ऑन्स गलत है, हैंगर्स ऑन होगा, ठीक है। उसी तरीके से मैन सर्वेंट का प्लूरल होगा M E N S E R V A N T S, इस तरह से होगा ये सही। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एरर है, ये कई exams में आ चुका है ये, तो, अ, मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, the famous player was, uh, was surrounded by the usual hanger ons. देखिए मैंने अभी बताया था कि हैंगर ऑन्स नहीं होता, हैंगर मेन वर्ड में जो होता है वो एस लगता है। ये हैंगर यहाँ पर मेन वर्ड है, मेन वर्ड है, तो यहाँ पर इसमें एस लगेगा, यहाँ पर इसमें एस लगेगा, hangers on. The famous player was surrounded by the usual hangers on. तो इस तरह से ये सेंटेंस, इस तरह से ये सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा, ऑन्स नहीं होगा, ऑन्स इसमें गलत है। चलिए अब नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। तो इतने सारे ये सेंटेंस मैंने आपको बताए, ये सारे इंपॉर्टेंट सेंटेंस मैंने इसमें आपको लिए हैं और सारे ये bank exams में आ चुके हैं और इस तरह के concept based sentence common error में और क्लोज सेंटेंसेस में आते हैं। कुछ मैंने रूल भी बताए हैं आपको, एक मैंने लैब का रूल बताया है, एक मैंने एमपीटी रूल बताया है, तो मुझे लगता है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित होंगे, आपके लिए बहुत यूजफुल साबित होंगे।
तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर इसको लाइक करिए, ज़रूर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और कमेंट करना नहीं भूलिए, क्योंकि पॉजिटिव कमेंट्स आप करेंगे, फीडबैक आप देंगे तो मुझे, हमें लगेगा कि हम और अच्छे वीडियो बना सकते हैं और आपकी हेल्प कर सकते हैं आपको सक्सेस करने में। तो इसलिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। यहाँ पर ये सब्सक्राइब का बटन है, चैनल को खोल के उसमें सब्सक्राइब का बटन है राइट हैंड साइड में, उसमें आप जरूर सब्सक्राइब करिए और हमारे साथ जुड़िए और सफलता प्राप्त करिए। We wish you all the best for your bright future. Thank you.